हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। देखो आज अब हम आगे बात करते हैं। मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में जो है होमवर्क दिया था और क्वेश्चन थे find range of the following function, है ना। ये क्वेश्चन दिया हुआ था। एक JEE मेन JEE में जो है वो 2003 में आया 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 हुआ है टू मार्क्स का, और एक ये JEE मेंस 2019 में आया हुआ है, ठीक है ना। अच्छा, अब देखो इसको किस तरीके से करते हैं। ये फर्स्ट दे रखा है f of x equal to x square minus something, ठीक है। तो देखो सॉल्यूशन नंबर वन पर बात करते हैं। तो f of x is equal to x, इसमें क्या है, रूल तो वही काम करेगा। इसमें भी देखो कि न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर जैसा बनाना है हमें, है ना। तो देखो ये x square plus x plus two जो लिखा है इसे वन प्लस वन करके लिख लेते हैं ताकि डिनोमिनेटर जैसा हमें दिखे। तो देखो ये हो गया x square plus x plus one और प्लस वन, ठीक है, और बांट दिया मैंने यहाँ पे x square plus x plus one इसमें और x square plus x plus one इसमें, ठीक है ना। अच्छा, और आपको पता है ये तो आपस में कट जाएंगे, ठीक है। तो ये कितना हो गया, one plus one upon one plus one upon x square plus x plus one. तो देखा जाए तो अब मुझे इसकी range पता करनी है, है ना। अच्छा, अब तो ऐसा बनाना पड़ेगा मुझे, उसके लिए शुरुआत में एक काम करता हूँ, x से करता हूँ शुरुआत, और उसके लिए भी एक काम और इजी कर लेते हैं। इसको है ना कंप्लीट स्क्वायर मेथड से सॉल्व कर लेते हैं। तो देखो ध्यान से मैं क्या कह रहा हूँ, ये जो x square plus x plus one लिखा है ना, इसमें एक काम करो, दो से गुणा और दो से भाग दे दो। इससे क्या होगा देखो, ये कुछ ऐसी फॉर्म बन जाएगी, into into one upon two, ये है ना। यानी मेरे कहने का मतलब यहाँ ये है कि ये बन गया x, देखो ध्यान से क्या कह रहा हूँ मैं, x plus, और ये तो किया ही इसी के साथ है ना, ये जो वन अपॉन, ये वन अपॉन टू है ना, इसका स्क्वायर दोनों तरफ जोड़ा और ये घटाया, ठीक है, और plus one as it is, ठीक है। तो ये कितना बन गया, ये बन गया x प्लस हाफ का होल स्क्वायर, ठीक है, और वन और वन बाय फोर हो गया थ्री बाय वन में से वन बाय फोर गया, बचा थ्री बाय फोर। तो यानी देखा जाए तो मुझे इसकी, इसको सोचना है, ठीक है ना, और फिर जो आएगा उसका रेसिप्रोकल करना है ताकि ये वन अपॉन समथिंग पहुंच जाऊं, और फिर जो आएगा उसमें एक जोड़ दूंगा, सिंपल। अच्छा, तो देखो इधर सबसे पहले तो हमें पता है कि x belongs to minus infinity से इन्फिनिटी इसकी range होती है। तो अब क्या करें, इसमें हाफ जोड़ दो, तो x plus half belongs to minus infinity में हाफ जोड़ोगे that is minus infinity, और इन्फिनिटी में जोड़ोगे ये भी मतलब इन्फिनिटी में हाफ जोड़ोगे तो ये भी इन्फिनिटी रहेगा, ठीक है। दोनों तरफ स्क्वायर कर दो तो x प्लस हाफ का होल स्क्वायर। अब आपको अच्छे से पता है कि माइनस इन्फिनिटी और इन्फिनिटी के बीच में जो है वो ज़ीरो पड़ता है, और ज़ीरो जहाँ पर भी पड़ता है तो उसका क्लोज ब्रैकेट ज़ीरो से शुरू होता है और पॉजिटिव वाले का लगा देंगे हम यहाँ पर स्क्वायर, ठीक है। तो ये लगा दिया पॉजिटिव वाले का स्क्वायर, ठीक है। अच्छा, उसके बाद में अब, अब क्या करें, अब थ्री बाय फोर इसमें ऐड करना है, तो देखो x प्लस हाफ का whole square plus three by four plus three by four, तो ये बिलोंग्स टू जीरो में थ्री बाय फोर ऐड करेंगे तो थ्री बाय फोर और दैट इज इन्फिनिटी। अब इसका क्या कर दे रेसिप्रोकल, तो ये हो गया देखो वन के अपॉन में x प्लस हाफ का whole square plus three by four, ठीक है। इसमें इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो देखो इन्फिनिटी का तो जीरो और इसका फोर बाय थ्री, और आपको पता है जीरो पहले आता है, तो ये हो गया जीरो विद ओपन ब्रैकेट इसके कारण, और comma four by three with close bracket, right. अच्छा, अब क्या करें, अब ये तो हमें मिल गया है ना, अब इसमें एक जोड़ना है अभी तो, तो वन अपॉन वन के अपॉन में एक्स प्लस हाफ का होल स्क्वायर और प्लस थ्री बाय फोर, ठीक है, बिलोंग्स टू, यानी इसमें एक जोड़ना है तो एक जोड़ेंगे ये तो ये, और इसमें एक जोड़ेंगे तो तीन और चार सात अपॉन थ्री, प्लस नहीं आएगा यहाँ पर, कॉमा लग के आएगा, comma seven upon three with close bracket, ठीक है। तो ये हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा। बेसिकली इसकी range देखो, मुझे यहाँ तक पहुँचना था तो ये मैं पहुँच गया ये, तो यानी अब मेरे पास f of x belongs to क्या लिख सकता हूँ मैं, ओपन ब्रैकेट वन से close bracket seven upon three, ठीक है, ये हमारा आंसर होगा, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इसके सेकंड पर। तो सेकंड तो देखो इजी है, सेकंड के, सेकंड के लिए क्या करना है, देखो इसका domain तो क्या हो जाएगा एक्स बिलोंग्स टू, आपको पता है, अ, coefficient of x in, in new, uh, नहीं, वो पॉइंट जहाँ पर डिनोमिनेटर जीरो हो जाता है that is seven upon two, उसे रियल नंबर के सेट में से सब्ट्रैक्ट कर देना है, तो एक r minus seven upon two, ठीक है। अच्छा, और y belongs to real number set minus minus, इसके लिए क्या करना है, इसके लिए होगा, अ, coefficient of x in numerator upon coefficient of x in denominator, three upon minus two यानी माइनस थ्री अपॉन टू, तो ये हो गया माइनस थ्री अपॉन टू, तो ये तो इजीली हो गया है ना। अब इसको बताता हूँ, देखो f of x equal to x upon one x upon one plus x square, इसके लिए क्या करना है, देखो ध्यान से समझना मैं क्या कह रहा हूँ। थर्ड नंबर का F of x equal to आपको दे रखा है x upon one plus x square, ठीक है। अब इसमें हमें ये लीनियर अपॉन क्वाड्रेटिक की फॉर्म है, है ना, तो इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर देते हैं। तो देखो ये क्या हो जाएगा, f of x is equal to, इसमें से इसको मैं ऐसे लिख दूं क्या बताओ, one plus x square upon x, इसे मैंने रेसिप्रोकल करके नीचे भेज दिया, है ना। उसके बाद क्या करें, इसे, इसे लिख दे वन अपॉन, ये हो गया देखो one upon x plus x हो जाएगा, तो इसे मैं x plus one upon x लिख देता हूँ, ठीक है। और कहीं ऐसा मैंने इसे क्यों बनाया, तो देखो कहीं ना कहीं मैं x plus one upon x की जो range है ना वो मैं जानता हूँ, है ना। वो क्या होती है, माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू विद क्लोज, है ना, और यूनियन टू से इन्फिनिटी, ये मैंने वैसे लिखा रखा है आपको, है ना। अच्छा, उसके बाद देखो अब इस बात का मतलब क्या है, इस बात का मतलब ये कुछ ऐसा है देखो कि x plus half मतलब x plus one by x, देखो अगर ये होता है तो अगर मैं इसका, और मुझे चाहिए इसका रेसिप्रोकल, तो मैं ये लो इसका रेसिप्रोकल निकाल रहा हूँ, देखो बिलोंग्स टू, ये हो गया माइनस हाफ और ये हो गया क्या, क्या बोलते हैं, माइनस हाफ से पहले चलेंगे हम जीरो तक, तो क्लोज ब्रैकेट माइनस हाफ से zero with open bracket union, इसके लिए क्या करें, इन्फिनिटी का इसका तो जीरो और टू का one upon two with close bracket. अब इस बात का मतलब क्या है, देखो माइनस हाफ जीरो को छोड़कर, मैं ऐसे कह रहा हूँ ये यहाँ था, जीरो को छोड़कर और ये यहाँ पे ही गया है, यानी जीरो ही नहीं है सिर्फ यहाँ पर, राइट, जीरो ही नहीं है। तो क्या करें, एक चीज देखो इसे ऐसे लिख दूँ क्या, मैं ऐसे कह रहा हूँ, देखो इधर देखो इसको मैं कुछ इस तरीके से लिख देता हूँ, ये मैंने लिख दिया कि ये मतलब किस चीज के बराबर होगा, ठीक है। ये हो गया one upon x plus one by x belongs to close bracket minus half से हाफ विद क्लोज ब्रैकेट, ठीक है, और माइनस जीरो क्योंकि इसमें जीरो नहीं आ रहा था, राइट। अच्छा, अब इस चीज का मतलब से देखो एक चीज मैं जो कह रहा हूं, देखो ये अगर इस function की वैल्यू कब ज़ीरो होगी, यदि ये मुझे पता चल जाए। अगर ये, मैं ये कह रहा हूँ, देखो ये तो आपको पता ही है डिनोमिनेटर में कभी भी ज़ीरो नहीं आना चाहिए, क्योंकि किसी भी चीज़ के डिनोमिनेटर में, function के अगर डिनोमिनेटर में ज़ीरो हो जाता है तो वो function फिर not define हो जाता है। यहाँ पर अगर आप x equal to zero put करो, देखो एक बार, एक बार के लिए put x equal to zero, देखो इसमें put x equal to zero, देखो x equal to अगर आप ज़ीरो पुट करते हो तो ये कितना हो जाएगा, ज़ीरो का स्क्वायर प्लस वन और ज़ीरो अपॉन वन क्या होता है, ज़ीरो। तो एफ ऑफ ज़ीरो क्या हो गया यहाँ पर, ज़ीरो। भाई मैं ये कह रहा हूँ भाई ये जो चीज चल रही थी, ये गौर करो, ये ये चल रहा था कि ज़ीरो पुट नहीं कर सकते। भाई ज़ीरो अगर पुट नहीं कर सकते तो इसका मतलब तो ये हुआ कि हमें एज ए रिजल्ट जो range में है वो भी हमारे पास ज़ीरो नहीं होना चाहिए, है ना। तो इसका जो फुल एंड फाइनल जो range होगी ना, range वो क्या होगी, ये इसमें सोचने वाली बात है। इसमें range होगी belongs to close bracket minus half से हाफ, होनी तो ये चाहिए थी माइनस ज़ीरो, लेकिन आप खुद सोचो जब ज़ीरो हम पुट ही नहीं कर सकते तो यहाँ अगर हम ज़ीरो पुट करके देख रहे हैं तो यहाँ हमें आंसर भी तो रिजल्टेंट ज़ीरो मिल रहा है, तो इस ज़ीरो को भी तो हटाना पड़ेगा ना। तो इसलिए आ, मतलब ज़ीरो ये आ नहीं सकता ना, तो ये कब नहीं आ सकता, जब हम पुट नहीं कर रहे। जब देखो पुट नहीं कर रहे तो ये सब्ट्रैक्ट कर दिया तो ज़ीरो आएगा भी नहीं, तो इसलिए यहाँ पे माइनस ज़ीरो नहीं होगा, यही हमारा आंसर होगा इसमें, ठीक है ना। अच्छा अब हम सीखते हैं, देखो रिप्लेसमेंट प्रॉपर्टी क्या होती है, रिप्लेसमेंट प्रॉपर्टी, ठीक है। देखो ये हो गया रिप्लेसमेंट प्रॉपर्टी। तो रिप्लेसमेंट प्रॉपर्टी के कुछ क्वेश्चंस है, उसे देखो ध्यान से क्या करना है इसमें। इसमें क्या है कि जो कोई भी, जैसे मान लो, एक तो सोचने वाली बात इसमें क्या है, जैसे कोई भी function आपको यहाँ पर कुछ भी लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर कौन बैठता है, है ना, कौन बैठा है और वो कैसे बनेगा, मतलब ये जो function है और वो कैसे बनेगा, ठीक है ना, ये इसमें सोचने वाली बात है। अगर ये चीज हो गई ना तो आपको इसमें, क्योंकि ये क्वेश्चन है ना बेसिकली, देखो ये रटने वाला है ही नहीं, ये आप इसमें रट वैसे भी नहीं सकते, ये थॉट प्रोसेस के ऊपर बेस्ड है, ठीक है ना। थॉट प्रोसेस अगर आपकी अच्छी है इसमें, आप कितना अच्छा सोच सकते हैं इसमें। जैसे कि देखो, जैसे आपको ये क्वेश्चन दे रखा है first, f of x plus three equal to x square minus two x minus seven x plus two, तो इसमें एफ ऑफ जीरो की वैल्यू आपको फाइंड करनी है, ठीक है। तो इसमें किस तरीके से फाइंड करते हैं देखो, ये हो गया। तो आपको दे रखा है इसमें f of x plus three is equal to x square minus seven x plus two और वैल्यू आपसे पूछ रहा है एफ ऑफ जीरो की। अब एक चीज़ सोचो, जीरो यहाँ कब बनेगा, जब इस x प्लस थ्री की जगह मैं जीरो रख दूं तो एफ ऑफ जीरो हो जाएगा ना वो। तो यहाँ पर x plus three equal to zero अगर मैं पुट कर दूँ तो x इक्वल टू क्या हो गया, माइनस थ्री। इसका मतलब ये हो गया कि अगर x इक्वल टू अगर मैं यहाँ पे माइनस थ्री पुट करता हूँ, ये प्लस थ्री तो एज इट इज ही है, तो माइनस थ्री रखो, देखो माइनस थ्री का स्क्वायर माइनस सेवन का माइनस थ्री प्लस टू, तो ये कितना हो गया, माइनस थ्री का square nine plus seven three जा ट्वेंटी वन प्लस टू, ये कितना हो गया थर्टी और टू थर्टी टू, तो ये हो गया थर्टी टू। ये एफ ऑफ जीरो की हमारे पास वैल्यू हो गई। तो इस तरीके से ये सॉल्यूशन होगा, ठीक है ना। अच्छा, अब ज़रा क्वेश्चन नंबर सेकंड देखो, हमारे पास सेकंड क्या कह रहा है। देखो सेकंड क्या कह रहा है हमारे पास, सेकंड कह रहा है if f of something equal to this, है ना, तो अरे ये लो, मैं इसको अच्छे से यही बता देता हूँ, ये लो, ठीक है। अब हम इस पर बात करते हैं। देखो तो ये अब हमारे पास क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो इसमें क्या करें, देखो इसके सॉल्यूशन पर बात करते हैं। तो इसके सॉल्यूशन में क्या है, तो भाई इस जगह पर मुझे है ना जो 14 लेके आना है, तो इसके इक्वल टू में मैं 14 रख दूं, x cube minus six x square plus का eleven x plus eight equals to fourteen. ये क्या हो जाएगा, x cube minus six x square plus का इलेवन एक्स और चौदह में से आठ गए तो छः minus six equal to zero. अब वैसे तो देखो मैंने आपको बेसिक mathematics में क्यूबिक polynomial बता रखा है, और फिर भी आप रखना चाहो तो x equal to plus minus one plus minus two ये सब रख रख के देख लेना। मुझे ये देखते ही समझ में आ रहा है कि x इक्वल टू वन पे सेटिस्फाई हो रहा है, वन पर, क्योंकि देखो वन का क्यूब वन माइनस वन का स्क्वायर वन तो six plus eleven minus six, eleven minus six, minus six और माइनस सिक्स माइनस ट्वेल्व और इलेवन और वन ट्वेल्व हो गया ना सेटिस्फाई। अच्छा, तो इसके ओवरऑल इक्वल में जीरो आ रहा है। तो बस अब इसी बात का ध्यान रखते हुए हम आगे करते हैं। देखो तो एक्स वन को इधर ले आओ और वही टेंथ क्लास की तरह इसमें डिवाइड दो। डिवाइड देना आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हो, तो ये लो इसका डिवाइड दो। देखो डिवाइड जब दोगे इसका आप, तो देखो एक्स स्क्वायर बार देंगे तो एक्स क्यूब माइनस का एक्स स्क्वायर, ये माइनस ये प्लस ये ख़त्म, ये कितना हो जाएगा माइनस का पाँच एक्स स्क्वायर प्लस का इलेवन एक्स, ठीक है, माइनस का पाँच एक्स तो ये कितना हो जाएगा, माइनस का पाँच एक्स स्क्वायर और प्लस का पाँच एक्स, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, ये गया। इलेवन में से फाइव गया तो six x minus six plus का सिक्स, तो ये हो गया सिक्स एक्स माइनस सिक्स, ठीक है। ये माइनस प्लस और ये विदा, ठीक है। और तो हमारे पास फैक्टर क्या आ गया इसके, एक तो हो गया हमारे पास क्या, एक तो हो गया हमारे पास x माइनस वन और एक हो गया हमारे पास x square minus five x plus six. अब आप अच्छे तरीके से जानते हो कि इसके जो फैक्टर होंगे वो होंगे x माइनस टू और x माइनस थ्री, ठीक है। तो इसके जो ओवरऑल रूट हो गए वो हो गए वन टू और ये थ्री, ठीक है, वन टू और थ्री। अब हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए, अ, ये क्वेश्चन में कुछ बात कह रहा है, ये बोल रहा है equal to x square plus one होना चाहिए, equal to x square and sorry equal to x square plus one होना चाहिए। तो यहाँ पर x इक्वल टू क्या रखें कि फोर्टीन बन जाए, तो देखो x इक्वल टू वन रखोगे तो वन का square one plus one two ही बना ये तो टू रखोगे टू का स्क्वायर फोर प्लस वन तो ये तो फाइव बना, है ना। और मैं क्या कह रहा हूँ, देखो मैं ऐसे कह रहा हूँ कि अगर आप इसमें ये जो फंक्शन दिया हुआ है ना ये, इसमें अगर आप x इक्वल टू अगर आप वन पुट करते हो, है ना, तो क्या बनता है, देखो वन पुट करते हो तो ये कितना आ जाएगा, one plus one that is two. इसमें अगर आप x equal to two put करते हो तो क्या बनेगा, टू का square four plus one five. और इसी में ही जब आप x equal to three put कर दो तो थ्री का square nine plus one that is ten. अच्छा, अब एक चीज सोचने वाली है, जो ये क्या कह रहा है, is not divisible by two. इन तीनों आंसर में से दो से डिविजिबल कौन नहीं है, तो पांच नहीं है, तो एफ ऑफ फोर्टीन की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव, ठीक है। इस तरीके से होगा ये। और जो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो हम लोग विचार करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद।